नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो कैसे हो आप सब? तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो है वो स्पेशली मैं लेके आया हूँ मेज़रमेंट के ऊपर, जो हम लोग एरिया नापते हैं कि टाइल्स जो है किस जगह पे कितनी लगेंगी। तो आज ये वीडियो मैं इसी टॉपिक पे बनाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना क्योंकि बहुत ही खास होने वाली है ये वीडियो, और कहीं पे भी स्किप मत करना क्योंकि मैं जो है वो पूरा आपको मेज़रमेंट एक एक चीज़ के बारे में पूरा क्लियरली आपको बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो के ज़रिए बहुत ही इन्फॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, एक छोटी सी और बात बताना चाहता हूँ, मैं हर संडे रात को नौ बजे लाइव पे आता हूँ, तो ज़रूर आप भी लाइव पे आना। और अगर आपका कोई सुझाव हो आप कमेंट कीजिए, और हेलो हाय कुछ भी आप कमेंट कीजिए, ज़रूर लाइव में आइए, आपसे निवेदन है। मैं आशा करता हूं कि आप हमारे लाइव में ज़रूर आएंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं इस साइड पे अभी जो है वो बाथरूम में टाइल्स लगने वाली हैं, और हम लोग इस बाथरूम की टाइल्स जो है वो नापने वाले हैं कि इसमें जो है वो कितनी टाइल्स लगेगी। तो बाथरूम में जो है, इस बाथरूम में एक दरवाज़ा है और एक खिड़की है, और ऊपर जो छोटे मोटे पॉइंट हैं तो उसका तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेन विंडो और दरवाज़ा जो होता है, इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना पड़ता है। तो सबसे पहली दीवार जो होती है, ये जो बड़ी वाली दीवार है, तो इसको हम लोग नापेंगे। तो हमें जो है वो ये जो चौगाठ लगी हुई है इसके साथ में इसको मिलाना है, और इसका जो है एक दीवार का आपको नाप ले लेना है। जैसे ये आठ फुट है तो आप देख सकते हैं कि ये आठ फुट इसकी लेंथ है, पर लेकिन टाइल जो होगी हमारी वो चालीस तक आएगी, यानी कि एक इंच टाइल जो है वो पीछे रह जाएगी। तो इसमें जो है वो वेस्टेज होगी एक इंच की, तो एक इंच की पट्टी हमें जो है यहाँ पर डालनी पड़ेगी। तो आठ फुट की ये दीवार है, ठीक है फ्रेंड्स, इस चीज़ का आप ध्यान रखना। और वैसे ही सेम ये दीवार भी वैसे ही है। अगर बदगुनिया होगा तो इंची टेप से नापने पर हमें पता चल जाएगा। अभी जैसा कि मैं ये नाप रहा हूँ तो ये तकरीबन आधा इंच छोटा है, ये आठ फुट से आधा इंच छोटा है, लेकिन कटिंग जो है इस पे भी आएगी। अभी आप देख सकते हैं कि ये जो आठ फुट से ये जो चालीस आ रहा है यहाँ तक हमारी टाइल आएगी, और ये आधा इंच छोटा है, यानी कि इतनी कटिंग जो है यहाँ पर भी हमें देनी पड़ सकती है। तो ये टाइल्स की थिकनेस पे भी डिपेंड करता है। अगर बाथरूम साहल में बना हुआ है तो ये जो टाइल्स होगी ये भी थोड़ी सी बढ़ जाएगी और वो भी थोड़ी सी बढ़ जाएगी। तो इसका जो साइड है अगर आधा इंच से कम है तो वो साइड वाली टाइल ही कवर कर लेंगी। तो ये हो गया आठ दूनी सोलह, सोलह फुट ये घेरा हो गया। और बाकी हम बात करते हैं ये जो सामने वाली दीवार है जहाँ पे ये दरवाज़ा बना हुआ है, तो इसको हमें कैसे नापना है। तो सबसे पहले ध्यान देने वाली बात ये है कि इसकी हाइट हमें जो है वो टाइल्स की कितनी रखनी है। अगर हमें सात फुट रखनी है तो हम लोग जो है इस दीवार को इस प्रकार से नापेंगे।
तो अभी आप देख सकते हैं कि ये चालीस इंच की दीवार है, यानी कि आप इसको चार फुट ही नापिए। आपको जो है इस साइड पे थोड़ा सा ज़्यादा ही नापना पड़ेगा क्योंकि टाइल जो है वो एक दो पीस ज़्यादा आ जाएंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो बाद में जो है अगर डिज़ाइन नहीं मिला तो इसकी दिक्कत हो सकती है, तो इस बात का ध्यान रखना। इसको आपने चार फुट लेना है, अगर दो तीन इंच छोटा हो तो कोई बात नहीं, चार फुट आपने लेना है। अगर बड़ा साइज हो तो उस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि वो जो वेस्टेज है उसके लिए भी आपको जो है टाइल्स अलग से मंगवानी पड़ेगी। तो उसके बाद में ये दीवार जो है ये पूरी दीवार है, तो इसका मैं नाप ले रहा हूँ, जैसे कि ये छः फुट है तो एक इंच ये भी छोटी है। अभी ये छः फुट आप देख रहे हैं जैसा कि, तो ये अस्सी जो आ रहा है यहाँ पर हमारी टाइल आएगी, यानी कि एक इंच की जो पट्टी यहाँ पे भी आने वाली है। तो फ्रेंड्स अभी ये जो हमने नापा ये छः फुट है, ये आठ फुट है और ये भी आठ फुट है, ये चार फुट है। अगर हमें सात फुट के हिसाब से टाइल लगानी है तो इनको हमने जो है जैसे आठ दूनी सोलह, दो दीवारें आठ आठ फुट की सोलह फुट, और ये छः फुट हो गया और ये चार फुट हो गया, छः चार दस, दस और सोलह छब्बीस। इसका जो घेरा होगा यानी कि इसका जो डायामीटर जो है वो है छब्बीस फुट। तो अभी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, ये छब्बीस फुट इसका घेरा है। तो अभी जैसे हम कभी कस्टमर ने डिज़ाइन लगवाना होता है तो डिज़ाइन के हिसाब से आपने अगर सात फुट पे रखना है तो इसकी मेज़रमेंट कैसे निकलेगी। जैसे मान लीजिए हमारी यहाँ तीस सेंटीमीटर पे एक टाइल आ गई, जैसे ये टाइल हमने लगानी है डार्क कलर की, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये छब्बीस को आपने एक टाइल को मान लीजिए एक टाइल जो है वो छब्बीस फुट, एक लाइन जो है वो छब्बीस फुट की होगी, यानी कि अगर यहाँ पे डार्क लग रहा है एक पीस तो छब्बीस फुट का एक लाइन हो गई। अगर मान लीजिए सात फुट में दो डार्क के पीस लग रहे हैं, यानी कि ये जो जैसे दो, ये साठ सेंटीमीटर है, यहाँ पे अगर दो पीस लग रहे हैं तो छब्बीस को आपको दो से मल्टीप्लाई करना है। तो अगर फ्रेंड्स इस पे तीन पीस लग रहे हैं तो आपको इसको तीन से मल्टीप्लाई करना है, दो से नहीं तीन से करना है। तो जितनी लाइन जितने डिज़ाइन के बन रहे हैं, जैसे हाईलाइटर के तीन पीस हैं, ठीक है, तो तीन पीस को आपको हाईलाइटर का निकाल लेना है। जैसे अभी मैं आपको बताता हूँ जितनी लाइंस डिज़ाइन किए हैं, अगर लाइट पीस हैं, लाइट की कितनी लाइंस देनी है तो उसके अकॉर्डिंग जो है हमें छब्बीस का घेरा जो है उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो उतनी टाइल्स हमारी जो है वो एरिए में लगेंगी, तो मंगवानी हमें उसी साइज से पड़ेगी। तो अभी जैसा कि हमारा डिज़ाइन जो होता है, अभी जैसे मान लीजिए दो फुट तक हमारा जो है वो डार्क के पीस लगेंगे, तो हमें जो है छब्बीस से दो से छब्बीस को दो से मल्टीप्लाई करना। तो यहाँ से थोड़ा देखने में प्रॉब्लम आ रही है तो मैं आपको थोड़ा बाहर दिखाता हूँ। तो यहाँ साइड पे थोड़ा फेस क्लियर है, अभी मैंने थोड़ा यहाँ पे बना के देखा था, तो अभी इस पे आपको क्लियरली समझ में आएगा। तो जैसे मान लीजिए ये तीस सेंटीमीटर पे एक लाइन हो गई, आगे साठ पे दूसरी और नब्बे पे तीसरी, ठीक है, ऐसे ही एक सौ बीस पे चौथी और आगे डेढ़ सौ पे जो है वो हमारी पांचवी लाइन आएगी। तो अभी मैं आपको बताता हूँ, जैसे ये फर्स्ट लाइन जो है हमारी डार्क की हो गई, सेकंड लाइन जो होगी ये भी डार्क की हो गई, और जो थर्ड लाइन है वो हमारी मान लीजिए हाई लेटर की हो गई, ठीक है। ये तीन लाइनें हमारी जो हैं वो हाई लेटर की हो गई। जो बाथरूम के हमने सात फुट में डिज़ाइन बनाना है तो दो लाइन डार्क, तीन लाइन हाई लेटर की, और जो ऊपर लाइन लगेंगी जैसे कि अभी छठा जो पीस हमारा आएगा वो आएगा जैसे वाइट, वाइट का कॉम्बिनेशन है, और सातवां जो है वो हमारा एक और वाइट आएगा। यानी कि अभी इसमें क्या निकला, अभी छोटे से मैं बता देता हूँ। पहला पीस हमारा हुआ डार्क का, यहाँ से नज़दीक से आप देख सकते हैं। हमने सात फुट तक हाइट देनी है। एक टाइल की हाइट जो होती है वो बारह अठारह होती है, ठीक है, बारह चौबीस भी होती है अगर बारह अठारह टाइल लग रही है उसके बारे में बता रहा हूँ। चौबीस फुट के बारे में नहीं बता रहा हूँ जो चौबीस बाई अड़तालीस की होती है। तो जैसे एक लाइन हमारी डार्क की है, दूसरी लाइन भी डार्क की है, तीसरी लाइन जो है वो हमारी हाई लेटर की हो गई जो डिज़ाइन हम लोग डाल रहे हैं। और आगे चौथी लाइन जो है वो भी हमारी हाई लेटर की होगी, पांचवी लाइन भी हमारी हाई लेटर की होगी, और छठी ऐसे ही सातवीं। तो छठी सातवीं जो है ये जैसे हमने लाइट और डार्क का कॉम्बिनेशन देना है तो यहाँ पे लाइट हो गया, सातवां भी लाइट हो गया। तो अभी क्या है, ये डिज़ाइन हमने कैसे बनाया है, नीचे डार्क हमने किस लिए दिए हैं, क्योंकि नीचे जब हम लोग बाथरूम में पानी का यूज़ करते हैं या कपड़े वगैरह धोते हैं या कोई भी हम लोग काम करते हैं तो नीचे डार्क देने का फ़ायदा ये है कि बाथरूम ज़्यादा गंदा नहीं दिखाई देता, तो साफ़ सफाई की ज़्यादा झंझट नहीं रहता। अगर वाइट नीचे होंगी तो साफ़ सफाई बार बार करनी पड़ेगी, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर हो सके तो सेम आपको इसी प्रकार का डिज़ाइन बनाना है। तो अभी क्या है, दो हमारे पीस हो गए हाई लेटर के, ठीक है। अभी छब्बीस को गुना आपको दो से करना है, तो उसके बाद में हमारे जो है ये तीन चार पाँच, तीन से लेकर तीन फुट से लेकर पाँच फुट तक हमारे जो है हाई लेटर के पीस हैं। तो ये तीन पीस को हमें तीन लाइन जो है वो छब्बीस को हमें मल्टीप्लाई तीन से करना है। तो आगे लाइट के पीस आ गए, तो ये घेरा हमारा छब्बीस है, तो इसको हमें दो से करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका जो आंसर आएगा बावन फुट, ठीक है। एक लाइन जो है हमारा जो टोटल एरिया आएगा डार्क टाइल का वो आएगा बावन फुट। उसके बाद में हाईलाइटर का पीस जो है वो हमें तीन से मल्टीप्लाई करना, तो ये बनेगा हमारा अठहत्तर फुट। तो उसके बाद में छब्बीस को दो से मल्टीप्लाई किया, सेम जो है ये बावन इंच, यानी कि दोनों जो है ये बावन बावन इंच आएंगे लाइट और डार्क। और जो हाईलाइटर है वो अठहत्तर फुट आएगा, क्योंकि इसमें क्या है कि हाईलाइटर जो है हमें तीन की रेशो देनी पड़ेगी सात फुट तक अगर हमें बनाना है तो। तो ये जो विंडो है ये ध्यान में रखना कि अगर आप चाहते हैं कि टाइल्स जैसे आपको ज़्यादा झंझट ना हो चेंज करवाने का, तो आपको इसकी हाइट देख लेनी है कि ये विंडो कितनी हाइट पे आ रही है। जैसे अभी स्कार्टिंग यहाँ पे लगी हुई है, वैसे तो स्कार्टिंग लगने नहीं वाली जहाँ पे बाथरूम में भी फ्लोर टाइल्स लगवा रहे हैं आप, तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि ये हमारी जो है वो डेढ़ सौ जो है ये मतलब यहाँ तक जो टाइल्स है यहाँ तक पूरी आएगी, पूरी लाइन आएगी। उसके बाद में हमारे जितने पीस जो हैं ऊपर तक लगेंगे सात फुट तक, तो वो हमारे जो हैं वो इसमें से कम हो जाएंगे। पर कम के लिए भी आपको ध्यान रखना है, ज़्यादा ले आओगे तो कोई बात नहीं। जैसे ये तीन फुट है तो मान लीजिए ये तीन फुट एरिया यहाँ से कम हो जाएगा, ठीक है। अब इसकी हाइट देख लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हमारी टाइल्स जो है अगर सात फुट तक लगेगी तो उसकी हाइट जो है यहाँ तक ही रहेगी। जैसा हमने अभी मैं आपको नाप के दिखाता हूँ, तो इसकी हाइट जो है वो दो सौ दस सेंटीमीटर तक रहेगी, यानी कि सात फुट। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि ऊपर से लेके नीचे तक दो फुट में ये जो है विंडो का पीस जो है वो लगेंगे नहीं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये आप माइनस कर सकते हैं। वैसे अगर मेरी बात माने तो आपको ये डिज़ाइन पहले माइनस नहीं करना, ये कम नहीं करना है। आपको टाइल जो है इसमें से माइनस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर इस जैसी दो तीन विंडो हो किसी एरिया में तब आप इसको कम कर सकते हैं, या आपको संभावना है कि आपको टाइल्स फिर से मिल जाएंगी तब आप इसका जो है वो इसको कम कर सकते हैं, नहीं तो आपको इसको माइनस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर माइनस करना है तो सेम इसका जो है नाप ऐसे ही लेना है। पहले आपको नीचे से देख लेना है कि इसकी हाइट में कितनी टाइल्स आ रही हैं। जो एल शेप में टाइल्स कटेगी वो कहाँ तक आ रही है। ये पांचवी टाइल यानी कि ये पूरी लगेगी। तो यहाँ से हमको जो है विंडो नहीं नापनी, हमको नापनी है ऊपर से, इसके ऊपर से, क्योंकि जो हमारी पांचवी टाइल है वो यहाँ तक आ रही है, यानी कि पांचवी एल शेप में कटेगी। अगर डिज़ाइन सेम है तो वो आगे वाला पीस भी कटेगा, वो वेस्ट जाएगा, अगर डिज़ाइन अलग अलग है तो। तो दो फुट को आपको जो है वो कम करना है इस साइड से, दो बाई तीन, यानी कि छः फुट एरिया कम कर सकते हैं आप अगर चाहें तो, वैसे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं आशा करता हूँ आप ये समझ गए होंगे कि एरिया कैसे नापना है। तो अगर आपको पूरी फुल हाइट तक लगानी है टाइल, यहाँ पर जो है हम लोग फुल हाइट तक टाइल लगवाने लगाने वाले हैं, तो इसकी मेज़रमेंट जो है वो पूरा हम लोग हाइट तक ही लेंगे। जैसे इसका छब्बीस घेरा है तो सेम वैसे छब्बीस को अभी रहने देंगे। तो अभी ऊपर से लेके यहाँ दोस्तों अभी दस फुट आ रहा है, तो ये आप देख सकते हैं दस से ये है सवा ग्यारह फुट एरिया। तो इसकी हाइट जो है वो सवा ग्यारह फुट है। तो जैसे मैंने बताया कि हाईलाइटर के पीस कितने लगेंगे, तो आप वैसे ही ग्यारह फुट तक आप जैसे ये आठ हो गया, नौ हो गया, दस, ग्यारह हो गया, ठीक है, सवा ग्यारह, आगे पट्टी आएगी छोटी सी, वो कोई भी आप मैचिंग कर सकते हैं। तो वैसे ही आप जैसे ये डार्क के तीन ऐसे जो है डिज़ाइन बना सकते हैं। उसके बाद में जितना घेरा है उसको आपको मल्टीप्लाई कर देना है सेम डिज़ाइन को। बाकी जो है छब्बीस में प्लस एरिया जो होगा वो ये वाला है जो आप दरवाजे के ऊपर वाला देख सकते हैं। तो दरवाजे के ऊपर वाला एरिया भी अभी आपको नाप के दिखा देता हूँ। तो ये है साढ़े तीन फुट, ये साढ़े तीन फुट है और दरवाजे की चौड़ाई जो है वो है बत्तीस इंच। मान लीजिए ढाई बाई साढ़े तीन एरिया जो है, ढाई को साढ़े तीन से आपको मल्टीप्लाई कर देनी है, उतना एरिया आपको एक्स्ट्रा लेके आना है, ज़्यादा लेके आना है।
तो फ्रेंड्स ये जो है ये तो हुआ दीवार वाला एरिया। तो अब हम लोग नापेंगे फ्लोर वाला एरिया कि फ्लोर टाइल्स हम लोग कैसे नापते हैं। तो फ्लोर टाइल्स की हमें टाइल्स मंगवानी है तो उसके लिए जो है एक फार्मूला है लंबाई गुना चौड़ाई। तो लंबाई गुना चौड़ाई को ही आपको फॉलो करना है। तो पहले हम लोग नापेंगे इसकी लंबाई, तो इसकी लंबाई, इसकी लेंथ कितनी है। तो हम लोग जो है वो शुरुआत, ये जो दरवाज़ा है, ये जो कट आपको दिख रहा है, तो यहाँ से ही हम लोग शुरू करेंगे, क्योंकि यहाँ पे दरवाज़ा बंद हो जाएगा तो बाथरूम का एरिया जो है इसके अंदर ही रहे, इसके बाहर टाइल निकलेगी तो वो बुरी दिखेगी, जो बाथरूम की टाइल्स है अगर अलग डिजाइन है तो। इसको हम लोग जो है वो चौगाट के हिसाब से, दरवाजे के हिसाब से बराबर यहाँ पे लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे तो मार्बल लगा हुआ है, लेकिन अगर यहाँ पे टाइल्स लगानी हो तो उसके लिए हमें कैसे नापना पड़ेगा। तो अभी इसकी लेंथ हम लोग नाप रहे हैं, तो ये है आठ फुट एक इंच।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये आठ फुट यहाँ पे जो है ये पौना इंच थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, लेकिन टाइल जो है वो चालीस सेंटीमीटर तक आएगी, आठ फुट से एक इंच नीचे, यानी कि वहां पे जो है वो छोटा सा पीस पड़ेगा पूरी तरह, छोटा सा पीस पड़ेगा। तो इस बात का ध्यान रखना है, आठ फुट से एक फुट आपको एक्स्ट्रा, एक दो फुट आपको एक्स्ट्रा लेके आनी है टाइल। और ये हुई हमारी जो है लंबाई आठ फुट, और हम लोग सेम चौड़ाई नापेंगे। तो अभी यहाँ से जैसे मैंने फीता रखा तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्टिंग लगी हुई है, इसीलिए इसका जो है वो थोड़ा सा कम आ रहा है, लेकिन ये अभी जैसे ये छह फुट से सवा इंच कम आ रहा है, तो हमारी जो टाइल्स होगी वो अस्सी पे आएगी, छह फुट से तकरीबन एक इंच कम। तो आपको जैसा कि ये छह फुट है तो आपको जो है लंबाई गुना चौड़ाई, यानी कि लंबाई इसकी है आठ फुट, चौड़ाई इसकी है छह फुट, तो आठ को गुना आपको छह से करना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं आठ यहाँ पे गुना है, यहाँ पे छह लिखा है, लंबाई आठ फुट है, चौड़ाई छह फुट है, तो आठ छः अड़तालीस फुट एरिया जो है वो टाइल्स लगेगी यहाँ पे फ्लोर के लिए। लेकिन वहाँ पे जो कटिंग पीस पड़ रहा है तो उसके लिए जो है हमें एक दो टाइल जो है एक दो फुट एरिया जो है वो एक्स्ट्रा लेके आना है। अगर साइड पे भी कटिंग आ रही हो एक डेढ़ इंच तो उसके लिए भी हमें एक दो पीस एक्स्ट्रा लेके आने हैं। जैसे अड़तालीस फुट बन रहा है तो आप पचास फुट भी मंगवा सकते हैं, बावन फुट भी मंगवा सकते हैं। तो ऐसे ही हम लोग फ्लोर टाइल्स का एरिया नापते हैं। अगर थोड़ा बहुत बदगुन हो जैसे कि, तो उसको जो है वो आपको अगर एक दो इंच बदगुनिया हो तो उसको इतना ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। जहाँ पे बदगुनिया ज़्यादा खुल रहा है वहीं से आपको मेजरमेंट करनी है। जैसे कि मान लीजिए ये हिस्सा थोड़ा सा बड़ा है तो आपको नापना वो वाला एरिया है रनिंग रनिंग में। जैसे अभी तो ये बिल्कुल चौरस है बाथरूम, आठ फुट ही है इसकी जो लेंथ है, तो अगर बाई the way ये कोना थोड़ा सा बड़ा होता, आठ फुट चार इंच होता, तो आठ फुट चार इंच से ही आपको मल्टीप्लाई करना था छह फुट से।
मैं आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि आपको कैसे ये टाइल्स नापनी है। तो इस प्रकार की जानकारी भरी videos को देखने के लिए मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और मैं संडे लाइव में आता हूं तो संडे को लाइव में आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। तो अगर आपका कोई सुझाव हो इस वीडियो के लिए तो संडे आप लाइव में बात कर सकते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों मेरी इस वीडियो को देखने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।